इसे बनाना बहुत है और खाने में बहुत ही सुन्दर और टेश्टी लगता है तो फ्रेंड्स अगर आज की मेरी रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिंट करना मत भोड़िये तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम गैस के फ्राइब करनेंगे और गैस को आपकर लेंगे पैन को हम अच्छी से गरम होने देंगे और उसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे और तेल को हम अच्छी सbt hella लेंगे, तिल गड़म हो चुका है अब हम इसमें एक को तोड़ेंगे, तो हम इसे एक को तोड़ेंगे, तो ऐसे हम एक को तोड़ेंगे तो हम चार अंडे इसमें तोड़ रहे हैं अब हमें चम्मत की सहाड़े इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमें ज्यादा भुर्थी के जैसे नहीं चलाना है इसमें पीसेस तयार करना है तो हम आडाम आडाम से इसे चलाएंगे अंडे को हमने मिक्स कर लिया तो थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा सा ब्लाइक पेपर डालेंगे अब हम क्या करेंगे एक चम्माज से इसे पीसेस का सेप देखें ऐसे ऐसे और चलाएंगे जिसे कि हमारे राइस में यह जो पीसेस अच्छे से दीखिएगा तो ऐसे हम छोटे छोटे पीसेस में तोटते होई जी अच्छे से पता रहेंगे अपना अंडा जो है देखिए फ्राई हो चुका है इसके अच्छे से पीसेस बने है याने की मोटे-मोटे अब हमें गैस को बंद कर देना है और इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे तो हम अंडे को एक प्लेट में निकाल देंगे हमने एक बुर्जी को खाले कर लिया है अब हम इसी पैन में सब्जी फ्राई करेंगे तो सबसे पहले हम गैस को आउन कर लेंगे और इसमें एक बड़ा चमच तेल डालेंगे और तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे जब तक तेल गरम हो रहा है तब तक हम आपको सब्जी बता दे रहे हैं तो सब्जी में हमने कैबेस, बीन्स, कैरेट, ग्रीन चिल्ली, एस्प्रींग ओनियन का ग्रीन पर, कैप्सिचम, ओनियन को हमने बारिक पाटलिया है 15-20 कली गार्लिक को हमने बारिक बारिक काट लिया है तो चलिए अपना तेल गरम हो चुका है अपना उसमें हम सबसे पहले गार्लिक डालेंगे तो ये हम एक फ्राइ राइस बना रहे हैं यानि कि चाइनी जैसा ही हम बनाएंगे जो गयस का फ्लेब हम तेध की रखेंगे गार्लिक को हमें जश्क कचापन दूर करने की लिए इसे प्राइ करना है ये इसे करना है लैस्थूए का कंचापन हो गया है आप हम इसमें ओनियन डागे है तो हमने एक मेडियन इस olabilironi को अलशे से काट लिया है और इसे भी हम आधा मिनट ही फूनेंगे तो ध्यान बहे गैस का फ्लेन हमें तेज भी रखना है तो आप देख सकते हैं अपनी प्याज की कचापन चली गई है अब हम इसमें बीन्स और कैरेट डालेंगे और साथ में हम बीन्स भी रालेंगे और इसे भी हम आधा मिनट करनेंगे फिर से आपको बता दे वहीं हम गैस का फ्लेम तेज ही रहना चाहिए क्योंकि हम एक फ्राइड राइस बना रहे हैं तो चाइनिक डिश में फ्लेम तेज रहता है यह मैं तब वीडियो में बताती हूं और इसे हम ज़स्ट कचापन दूर्ण होने तक भूनेंगे प्रभ्ध्यान से देखे बीन्स और केरेट की कचापन चली गई है अब हम डालेंगे कैदेज और केप्सी कम तो सबसे पहले हम कैदेज डालेंगे हम केप्स कम लाश्ट में डालते हैं क्योंकि यह बहुत जल्द कर जाता है और इसे भी हम तेज़ फ्लेम के आधा मिनत तक अर्चे से भूनेंगे इसे हम कंट्यू एस्टर करते रहेंगे क्योंकि फ्लेम अब भी बहुत ही हाई रथी है हमने कैदेज और केप्सी कम भून लिया है अब हम इसमें नमक डालेंगे तो आप अपने टेश्ट के अनुशार नमक डालेंगे और इसे मीक्स कर लेंगे अब हम इसमें सॉस आइड करेंगे तो सबसे पहले हम ग्रीन चिली शॉस डालेंगे तो यहां पर हमें रेट चिली शॉस नहीं डालना है तो ग्रीन चिली शॉस हम जादा ही डालेंगे दो चमज हमने डाला है और अब हम वाइट विनेगर डालेंगे तो हम दो चमल वाइट विनेगर डालेंगे और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे अब हम राइस करेंगे तो राइस को हमने पहले ही वाइल कर लिया था अब हम उसको आड़ करेंगे इसमें अब हम राइस को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो कभी भी हम चाइनिज फ्राइक के लिए जब राइस तयार करते हैं तो उसे 90% ही कूप करते हैं आप देख सकते हैं बिलकुल खिला खिला अपना चावल है एक एक दाना अलग-अलग दिख रहा है अब हम इसी के साथ करेंगे क्योंकि अपना एक फ्राइड राइस है तो हमने इसे कैसे पीसे उने फ्राइड किया है वह भी आप देख लिए तो कि जब हम फ्राइड राइस को दिखना चाहिए अब हम अच्छे से इसे ईस टरट करेंगे तो हमने ए एक को राइस के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है आप देखिए कितना टेंटिंग लग रहा है अपनी एक फ्राइड आइश- अब हम गयस के फ्लेम को आफ्स कर लेंगे और इसकी प्लेटिंग करेंगे तो हम एक प्लेट लेंगे और से शर्ब करेंगे एक खाने में तो जवर्दस लगता है और बनाना भी बहुत ही आसान है तो हमने यह ग्राइश को शर्ब कर लिया है अब हम इसको थोड़ा सा ग्रीन ओनियन से गार्णिस करेंगी तो हम थोड़ा सा एस्प्रींग ओनियन डाल रहे हैं तो फ्रेंश आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां अपनी एक फ्राइड रैस तैयार हुई है इसे बिनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेश्टी है यह खाने में बहुत ही जवर्दस लगता है तो फ्रेंश अगर आज की मेरी ये रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरे सैनल को लाइक कीजी सब्सक्राइब कीजी शेयर कीजी और कमिट करना मत भूली धन् गितना है मिला प्रेंट बहुत है एक अ बहुत है तो भाँ शे खाने हाने है कीजी आपे ही काम सेव्सक्राइब का ल contributes जबताएब कर marvel लमा provided